मुनवर फारुकी बने बिग बॉस 17 के विनर नमस्कार आप सभी का एक बार फिर्ट से मेरे ऑफिशल यूट्यूब पेज पर स्वागत है मुनवर फारुकी ने रविवार की रात बिग बॉस 17 का खिताब अपने नाम कर लिया और वहीं दूसरी और अभिशेक कुमार रनर अप रहे जीतने पर मुनवर फारुकी को इनाम में 50 लाख रुपे और हुंडाई करेटा की जो अभी गाड़ी लांच हुई है करेटा जो इस समय काफी बिक रही है वो कार उन्हें इनाम के तोर पर बिग बॉस 17 का खिताब जितने पर दी गई है हर बार की तरह हम आपसे हर वीडियो में यही कहते हैं कि अगर आप भी जो वीडियो हम अपने तमाम दर्शकों तक पहुँचाने की कोशिश करते हैं अगर आप उस वीडियो की कोई भी जानकारी अगर आप जानते हैं तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं जिस तरह से आज हम आपको कोशिश करें हैं बिग बॉज 17 के विनर जो मुनवर फारुकी रहे उनके साथ जो उनके रणर अप थे अभी शेक कुमार क्या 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 बाते हैं हम तमाम बातें आप तक पहुँचाने की कोशिक करेंगे 28 जनवरी 2024 की रात आप सभी दर्षकों ने कलर्स टीवी चैनल या फिर जियो सिनेमा पर देखा होगा कि किस सरां से पूरा शो चलता रहा और आखरी में बालिबुड के खान सलमान खान ने मुनवर फारुकी को विनर कर दिया शो के टाप पांच कंस्टेंट की दोड में अंकीता लोखंडे अभी शेक कुमार मुनवर फारुकी मनारा चोपड़ा और अरुन माशेठी शामिल थे इस सीजन की शुरुआद 16 अक्तूबर से हुई थी एक बार फिर से बता दें आपको बिग बॉस 17 सीजन की शुरुआद 16 अक्तूबर से हुई थी सलमान खान ने इस पापुलर रियालिटी शोग को होस्ट किया काफी चर्चों में रहे मुनवर फारुकी जिस तरह से उनके डायलॉग उनकी शैरी उनकी कॉमेडी से वो काफी जाने जाते हैं काफी सारे उनके फैंड जो चाहते थे कि ट्रॉफी उनी को मिले ट्रॉफी डोंगरी में जाए बहुत सी रील वाइरल हुई है कि जो ट्रॉफी है बिग बॉस 17 की वो डोंगरी में आएगी तो आखिरकर वही हुआ जो ट्रॉफी है वो मुनवर फारुकी को मिली और साथ ही साथ एक बाफिट से आपको जान कर दे दे इंडाम में 50 लाक रुपे और हुंडाई की न्यू कार क्रेटा उन्हें इंडाम में दी गई आखरी में अपने देखा होगा कि उन्होंने अपनी ट्रॉफी शेर भी की अभिशे कुमार के साथ जब उन्हें सिल्मान खान सर द्वारे ट्रॉफी दे गई तो उन्होंने वो ट्रॉफी अभिशे कुमार के साथ शेर भी की इस वार का जो बिग बॉस 17 का जो सीजन था वो हर साल की तरह बहुत ही रुमांचक रहा हर किसी ने इसको ध्यान से देखा आप देख सकते हैं तस्वीरों में सरमान खांड सर उनको ट्रॉफी दे रहे हैं और कितने खुश नज़रा आ रहे क्योंकि आखरी में आपको पता ही है कि किस तरह से विनर जो रहता है उसकी किस तरह से सूचना सभी को दी जाती है उसी को देखते हुए वो भी काफी इमोशनल थे लेकिन आखरी में जब उनका नाम लिया गया कि आप ये ट्रॉफी जीत गया है तो वो खुशी के पल आप सबी ने देखे ही होंगे काफी देर तक ये शो चलता रहा शरिवार की राद ये शो चला और आखिर में ये शो रविवार के दिन यानि 28 जनवरी को देर राद तक ये शो चलता रहा साड़े बारा एक बज़े के आसपास ये शो खतम हुआ उसके बाद इंस्टाग्राम पर काफी चर्चाए होने लगी मुनवर फारुकी की तो हमने भी सोचा कि क्यों ना इस वीडियो के माद्यम से अपने तमाम दर्शकों तक जानकारी पहुंचाई जाए कि बिग बॉस 17 के जो विजेता है वो मुनवर फारुकी बन चुके है बिग बॉस चो के पिछले सीजन में विनर अनौसमेंट से पहले पैसों से बड़ा ब्रीफ केस कंस्टेंटर के सामने पेश किया गया था सीजन पंद्रा में निशाद बट और सीजन सोला में अर्चना गोतम ने ब्रीफ केस लिया था इस बार ऐसा नहीं हुआ आप सभी ने देखा होगा कि इस बार ऐसा बिल्कुल नहीं हुआ इस तरह से जो होता रहा वो इस बार ऐसा बिल्कुल नहीं हुआ लेकिन इस बार आपने देखा कि किस तरह से जो गाड़ी थी हमने आपको बताया हुंडाई की न्यू करेटा कार वो उन्हें इनाम के तोर पर दी गई और ट्राफिय आप सबी ने देखे होगी इस समय भी हम आपको स्क्रीन पर दिखाने की कोशी करें हैं के मुनवर फारुगी के हाथों में वही ट्राफिय है जो बिग बॉस 17 के सीजन में विजेता को दी गई आखरी में हम आपसे एक बार फिर कहेंगे कि अगर आप भी कोई भी जानकारी इस वीडियो के मादम से जानते हैं या अपने सवाल या कुछ पूशना चाहते हैं तो जुरूर आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं हम कोशी करेंगे कि आपके सवालों का जवाब उन्हीं कमेंट बॉक्स में दे सकें फिलहाल ये आपको वीडियो किस तरह से लगी आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं और जो मुनवर फारुकी के फैंट्स हैं वो इस वीडियो को शेर भी कर सकते हैं अपने दोस्त तक पहुचा सकते हैं अपने गाओं में कि उनके ही गाओं का एक शोरा ये ट्रॉफी बिग गर जीत लाया है फिलहाल इसी वीडियो के साथ आप हमें दें इजाजत आप सब अपना ख्यार रखें नमस्कार